Hi guys, I am RJ Rawat from Exambasadda YouTube channel. तो आप देख रहे हैं Exambasadda यूट्यूब चैनल। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Current affairs. Current affairs के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम शुरू से लेकर अंत तक जितने भी आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट Current affairs हैं, तो इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाइए ताकि रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए। अगर आपको पीडीएफ फाइल की जरूरत है, पीडीएफ फाइल हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में पीडीएफ फाइल का लिंक दिया गया है, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में।
तो 25 मार्च के Current affairs में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा ITU area office and innovation centre का उद्घाटन किया है? तो उद्घाटन किया है नई दिल्ली में, हाल ही में किया है नई दिल्ली में। नरेंद्र मोदी ने उद्घाटन किया है नई दिल्ली में ITU area office and innovation centre का उद्घाटन नई दिल्ली में किया है। अगर हम चर्चा करते हैं, चर्चा करते हैं तो उद्घाटन नई दिल्ली में किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 22 मार्च 2023 को नई दिल्ली में नए अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ आईटीयू क्षेत्र कार्यालय और नवाचार केंद्र का उद्घाटन किया। तो नवाचार केंद्र का उद्घाटन किया गाइस। अगर बात करते हैं कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री छह जी छः जी जिसे बोलते हैं फाइव जी सिक्स जी अंग्रेजी में सिक्स जी विजन डॉक्यूमेंट का भी अनावरण किया है। भारत ने क्षेत्रीय कार्यालय की स्थापना के लिए आईटीयू के साथ मार्च 2022 में एक मेजबान देश समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। आगे बात करते हैं, अगर हम और बात करते हैं गाइस, बात करते हैं जीके के बारे में बात कर लेते हैं। भारत का क्षेत्रफल है बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ। भारत की लंबाई उत्तर से दक्षिण बत्तीस सौ चौदह, लंबाई पूर्व से पश्चिम उनतीस सौ तैंतीस, स्थल सीमा की लंबाई है पंद्रह सौ पंद्रह हजार दो सौ है। तटरेखा की लंबाई बात करते हैं तो इकसठ सौ है। तटरेखा की लंबाई इकसठ सौ है। तटरेखा की लंबाई द्वीपीय सहित तो पचहत्तर सौ सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर है गाइस। सबसे दक्षिण दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट है गाइस। ये सब नोट कर लीजिएगा। वीडियो में अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाइए ताकि रोज़ आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, हाल ही में संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया? तो हाल ही में अभी कलानिधि पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है। तो आंसर हो जाएगा गाइस हमारा, आंसर हो जाएगा हमारा बॉम्बे जयश्री को चुना गया है। तो आंसर हो जाएगा हमारा बॉम्बे जयश्री को चुना गया है। अगर हम चर्चा करते हैं कलानिधि पुरस्कार 2023, तो आंसर हो जाएगा हमारा बॉम्बे जयश्री को। अगर हम चर्चा करते हैं तो ये है बॉम्बे जयश्री, प्रसिद्ध कर्नाटक गायिका और पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित बॉम्बे जयश्री को संगीत अकादमी द्वारा 2023 संगीत कलानिधि पुरस्कार के लिए चुना गया गाइस। तो आंसर हो जाएगा हमारा बॉम्बे। बात करते हैं बसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचार्य को नृत्य के लिए नृत्य के लिए नृत्य कला निधि पुरस्कार दिया गया है। तो कला नृत्य कला निधि पुरस्कार बसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचार्य को दिया गया है। जयश्री वर्तमान में कर्नाटक संगीतकारों में सबसे अग्रणी है। तो जयश्री हमारे जो हो गए हैं, जयश्री बॉम्बे को दिया गया है। तो अब बात कर लेते हैं पुरस्कार और सम्मान के बारे में। पुरस्कार और सम्मान के बारे में हम बात करते हैं तो जैसे पुरस्कार और सम्मान के बारे में बात करते हैं, जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2022 खालिद जावेद को दिया गया था। संगीत कला निधि पुरस्कार 2022 कृष्ण कृष्णन और विजय लक्ष्मी को दिया गया था। अंतर्राष्ट्रीय रे-, रेंजर पुरस्कार ओरंग नेशनल पार्क असम को दिया गया था। ओला लोकसभा पुरस्कार 2022 जिम लैटिस अमेरिका को दिया गया था। मिसेस इंडिया 2023 ज्योति अरोड़ा को दिया गया था। गवर्नर ऑफ the year 2023 Shaktikanta Das ji को दिया गया था। सरस्वती सम्मान 2022 शिवशंकरी को दिया गया था। और प्रितंकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 सर डेविड चिप चिपरफील्ड को दिया गया था। गाइस ये था ये। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगर आप गाइस आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को हमारे जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाइए ताकि रोज आने वाली नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए। अगला क्वेश्चन है गाइस, हाल ही में आईएमएफ ने किस देश के लिए 3 अरब की राहत पैकेज मंजूरी दी है? तो हाल ही में आईएमएफ ने किस देश के लिए मंजूरी दी थी? आंसर हो जाएगा हमारा श्रीलंका के लिए दी गई है। गाइस आप देख रहे हैं Exambasadda यूट्यूब चैनल। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाइए ताकि रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए। तो बात करते हैं गाइस किसको दिया गया था? श्रीलंका को दिया गया था। अगर हम चर्चा करते हैं इसके बारे में, किसको दिया गया था गाइस? तो श्रीलंका को दिया गया था। किसको दिया गया था? श्रीलंका को दिया गया था। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ, आईएमएफ ने श्रीलंका के लिए डॉलर तीन बिलियन डॉलर तीन अरब ईएफएफ को मंजूरी दी थी। उद्देश्य व्यापक आर्थिक स्थिरता को बहाल करना, वित्तीय स्थिरता को रक्षा करना और देश की विकसित क्षमता को अनलॉक करना था।
किस लिए दिया था? विकास क्षमता को अनलॉक करना था। श्रीलंका के राष्ट्रपति ने कहा है कि अभी और मुश्किलें बढ़ेंगी। श्रीलंका वर्तमान में बड़े पैमाने पर आर्थिक और राजनीतिक संकट में है, जो हाल ही में अपने ऋण भुगतान में चूक चूक के रूप में चरम पर है। भुगतान में चूक के रूप में चरम पर है। आगे बढ़ते हैं गाइस वीडियो में बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में अगर हम चर्चा करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में अगर हम बात करते हैं, स्थापना 1945 में हुई थी, मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में। सदस्य देश उन्नीस दस सदस्य देश एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे देश अंडोरा। अध्यक्ष है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, इसके अध्यक्ष हैं क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइस। आज के जितने भी क्वेश्चन दिए सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर चार है, हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान, हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया गया गाइस? हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया गया? तो आंसर हो जाएगा हमारा तेईस मार्च को मनाया गया। कब मनाया गया गाइस? तेईस मार्च को। हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान दिवस तेईस मार्च को मनाया गया। गाइस आंसर हो जाएगा तेईस मार्च। अगर हम चर्चा करते हैं तो आंसर हो जाएगा गाइस तेईस मार्च को मनाया गया। तेईस मार्च को हर साल विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। उन्नीस सौ पचास में डब्ल्यू एम ओ के आधिकारिक गठन की याद में मनाया जाता है गाइस। यह दिन राष्ट्रीय मौसम विज्ञान और जलवायु सेवाओं में एन एम एच एस के महत्वपूर्ण भूमिका को समझाने में मदद करता है। विश्व मौसम दिवस 2023 की थीम जनरेशन के साथ मौसम, जलवायु और जल का भविष्य था। इसकी थीम थी जनरेशन के साथ मौसम, जलवायु और जल का भविष्य था गाइस। आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ गठन वर्ष तेईस मार्च उन्नीस सौ पचास। गठन वर्ष क्या है? तेईस मार्च उन्नीस सौ पचास। मुख्यालय है जिनेवा, स्विट्जरलैंड। मुख्यालय कहाँ गाइस इसका? जिनेवा, स्विट्जरलैंड। अध्यक्ष हैं गेरहार्ड एड्रियन। आंसर हो जाएगा हमारा तेईस मार्च को मनाया गया। अध्यक्ष हैं गेरहार्ड एड्रियन। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइस। आज के जितने भी क्वेश्चन दिए गए सारे क्वेश्चन बहुत हैं, तो लाइक वीडियो को जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर हमारे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, हाल ही में सरब सरबजीत सिंह ने I S S F विश्व कप में पुरुष की दस मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो अभी तो आंसर हो जाएगा हमारा गाइस स्वर्ण पदक जीता है। कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। सरबजीत सिंह ने स्वर्ण पदक जीता है। तो बात करते हैं आगे, कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक गाइस जीता है, स्वर्ण पदक जीता है। बात करते हैं हम भोपाल मध्य प्रदेश में आयोजित आईएसएसएफ विश्व कप में सरबजीत ने दस मीटर एयर पिस्टल प्रतियोगिता के फाइनल में स्वर्ण पदक जीता है। उन्होंने अजरबैजान के रुसलान लुनवे को सोलह से मात दी है, सोलह डैश सोलह से मात दी है। यह विश्व कप शूटिंग चैंपियनशिप का पहला गोल्ड मेडल है। अगले क्वेश्चन की ओर मेडल है तो बात करते हैं इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन के बारे में, आईएसएसएफ के बारे में। इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन के बारे में बात करते हैं। गठन इसकी, गठन वर्ष 1907, गठन वर्ष गाइस 1907, मुख्यालय है म्यूनिख जर्मनी में है। अध्यक्ष है लुसियानो रासी और खेल का प्रकार है निशानेबाजी। गाइस लाइक जरूर वीडियो कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइस। आज के जितने भी क्वेश्चन दिए गए सारे गाइस क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है हमारा, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी भारत में कौन सी इस पर रहा? तो गाइस हो जाएगा आईआईटी बॉम्बे रहा। गाइस आंसर हो जाएगा हमारा आईआईटी बॉम्बे रहा। तो अगर क्वेश्चन ऐसे आते हैं पेपर में तो आप आईआईटी बॉम्बे को ही टिक कीजिएगा गाइस। आंसर हो जाएगा हमारा आईआईटी बॉम्बे। बात करते हैं आईआईटी बॉम्बे आंसर हो जाएगा। आईआईटी बॉम्बे को 2023 के लिए क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में भारत में पहला और विश्व में सैंतालीसवां स्थान दिया गया है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका रैंकिंग में सबसे बेहतर प्रदर्शन करने वाला संस्थान है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी, अगर हम विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बारे में बात करते हैं, कृत्रिम हृदय किस संस्थान से तैयार किया जाता है? तो आईआईटी कानपुर से। कहाँ से तैयार किया जाता है? आईआईटी कानपुर से। सुपर कंप्यूटर परम कमरूप का अनावरण किया गया है आईआईटी गुवाहाटी से। सुपर कंप्यूटर परम कहाँ स्थापित किया गया है? अनंत कहाँ स्थापित किया गया है गाइस? आईआईटी गांधीनगर से। भारत की पहली स्वायत्त नेविगेशन सुविधा यह तो आईआईटी हैदराबाद से। सबसे इनोवेटिव संस्थानों में पहला स्थान आईआईटी रुड़की है। अगला है सुपर कंप्यूटर परम गंगा कहाँ स्थापित किया गया है? तो आईआईटी रुड़की में। क्वांटम नेटवर्क में शामिल होने वाला पहला संस्थान कौन था? आईआईटी मद्रास था। ऑक्सीजन रासायनिक उपकरण एमलेक्स आईआईटी रोपड़ में था। गाइस ये था ये।
तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइस। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को हमारे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाइए ताकि रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए। अगला क्वेश्चन है गाइस, हाल ही में कहाँ हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर स्टेडियम का नाम रखा गया? तो अभी हाल ही में रायबरेली में रानी रामपाल के नाम पर स्टेडियम का नाम रखा गया है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रायबरेली में रखा गया। अगर हम चर्चा करते हैं आंसर के बारे में हम चर्चा करते हैं तो उत्तर हमारा हो जाएगा रायबरेली। रायबरेली उत्तर प्रदेश के हॉकी स्टेडियम को भारत टीम के स्टार खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर रखा गया है। एमसीएफ रायबरेली के हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर रानी के की गर्ल्स हॉकी टर्फ कर दिया गया है। वह यह उपलब्धियां हासिल करने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं। अगला आगे बात करते हैं भारत के प्रमुख स्टेडियम के बारे में गाइस बात करते हैं तो भारत के प्रमुख स्टेडियम के बारे में वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में, वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में विश्व का सबसे बड़ा cricket stadium Narendra Modi stadium है। ग्रीन पार्क स्टेडियम कानपुर में है। नेहरू स्टेडियम चेपक चेन्नई में है। केडी सिंह बाबू क्रिकेट स्टेडियम लखनऊ में है। फिरोजा शाह कोटला स्टेडियम नई दिल्ली में है। लाल बहादुर स्टेडियम हैदराबाद में है। होलकर क्रिकेट स्टेडियम इंदौर में है। गाइस वीडियो कैसी लगी? वीडियो में अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को कमेंट, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाइए ताकि रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए। Thank you for watching.